हेलो एवरीवन, तो आज हम बनाएंगे विंटर स्पेशल methi ke parathe। आपने methi ke parathe बहुत बार बनाए होंगे, बहुत बार ट्राई किया होगा, लेकिन एक बार मेरी तरह से बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आएंगे। methi सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है, पर बच्चों को खिलाना एक चैलेंज से कम नहीं होता है। पर इस तरह से बनाकर देंगे तो उन्हें भी बहुत पसंद आएंगे। तो फिर देर किस बात की, चलो बनाना शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें geetanjali's classic cuisine को, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट के लिए।
like करें, एकदम फ्रेश methi लेना है आपको और उसके मोटे वाले डंठल को हमें हटा देना है। बारीक वाले डंठल को आप रख सकते हैं। उसके बाद इसे दो से तीन बार अच्छे से धोएं और फिर हम इसे बारीक बारीक कट कर लेंगे। सर्दियों में फ्रेश methi भर भर के आती है, तो methi की बहुत सारी डिश आप बना सकते हो। मैंने बहुत सारी डिश शेयर की है, लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप चेक कर सकते हो। तो अब हम इसे फटाफट से कट कर लेंगे। आप चॉपर का भी हेल्प ले सकते हैं। इसे बारीक बारीक काटना है ताकि पराठों को बेलते समय हमें परेशानी ना हो। और ये देखिए हमने काट करके तैयार कर लिया है। डेढ़ कप गेहूं का आटा ले रही हूं मैं और आधा कप बेसन। आप चाहें तो दो चम्मच इसमें मैदा भी ऐड कर सकते हैं। एक चम्मच अजवाइन लीजिए। पराठों में अजवाइन बहुत अच्छी लगती है और ख़ासकर methi ke parathe में डाइजेशन के लिए भी ये अच्छा होता है। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालिए और थोड़ा सा ऑयल डालिए, लगभग एक चम्मच। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। हल्दी डालना ऑप्शनल है, लेकिन अगर डालेंगे तो कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और अब बारीक कटा हुआ methi हमें इसमें ऐड करना है और इसे बढ़िया से मिक्स कर लेना है। Methi ke parathe काफ़ी हेल्दी होते हैं। इसे आप लंच में भी सर्व कर सकते हैं या ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। पाचन के लिए तो ये बहुत ही अच्छा होता है, पेट के लिए भी बहुत ही बढ़िया होता है। आप अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को क्रश करके भी डाल सकते हैं। अब थोड़ा-थोड़ा पानी हमें डालना है और डो बनाकर तैयार करना है। डो ना तो ज़्यादा टाइट होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, यानी सेमी सॉफ्ट डो बनाकर आपको तैयार करना है। एक ही बार में सारा पानी नहीं डालें, नहीं तो गीला हो जाएगा और आपको बाद में एडजस्ट करने में परेशानी होगी। थोड़ा-थोड़ा पानी डालिए और बढ़िया से आटा लगा करके तैयार करिए। तो चलिए आटा हमने लगा लिया है और अब इसके ऊपर डालिए एक चम्मच ऑयल, चारों ओर स्प्रिंकल कर लीजिए। उसके बाद कवर करके कम से कम दस मिनट हमें इसे रखना है।
और 10 मिनट के बाद इसे एक बार फिर से मिक्स कर लेना है। और अब चलिए हम लोइयाँ काट लेते हैं और अब पराठा बनाकर तैयार कर लेते हैं। गेहूं के आटे से इसे डस्ट कीजिए और पतला सा पराठा बनाकर हमें तैयार करना है। बहुत आसानी से आप इसे बेल सकते हो। मैं थोड़ा पतला बेल रही हूँ क्योंकि हमें लेयर्ड वाले पराठे बनाने हैं। आप चाहें तो गोल गोल पराठे भी बना सकते हो। और अब इसके ऊपर हम घी लगा लेंगे। चारों ओर इसे फैला लीजिए। आप चाहें तो ऑयल भी लगा सकते हैं, जितना घी लगाना हो आप लगा सकते हैं। डस्ट करिए इसे, उसके बाद हम इसे फोल्ड करेंगे। तो मैं स्क्वायर शेप के पराठे बना रही हूँ, तो मैं इस तरह से फोल्ड कर रही हूँ। इसके ऊपर भी घी अप्लाई कीजिए और डस्ट कीजिए और इस तरह से फोल्ड कर लीजिए। तो चलिए अब हम इसे बेल लेते हैं। methi बहुत हल्की होती है, पेट के लिए बहुत अच्छी होती, बदहजमी, एसिडिटी या कब्ज को दूर करती है। तो methi के फ़ायदे बहुत हैं। डायबिटिक पेशेंट के लिए तो ये बहुत ही अच्छी है। और इस पराठे की खास बात यह है कि methi को हमने स्टफिंग में नहीं डाला है, बल्कि पराठों के साथ ही मिक्स किया है। तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। विंटर में इसे आप ज़रूर ट्राई करें। अब पराठों को आप चाहे तो मोटा भी रख सकते हैं, मैंने इतनी थिकनेस रखी है। और चलिए पराठों को अब हम सेक लेते हैं। और देखिए कितना अच्छा कलर आया, क्योंकि हमने इसमें थोड़ा सा हल्दी भी डाला था। फ्लेम को मीडियम पे रखिए और दोनों तरफ से अच्छे से हमें सेक लेना है। और इसमें मैं डाल रही हूँ घी। आप चाहें तो ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, पर एक बार घी में ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती, बहुत ही मज़ेदार लगती। दोनों तरफ से उलट पुलट करके हमें करारा होने तक पराठों को सेकना है। और मीडियम फ्लेम पे इसे आराम से दोनों तरफ करारा होने तक सेकिए। अगर आपको तुरंत खाना हो तो एकदम क्रिस्पी और करारा बनाइए, लेकिन बाद में इसे खाना हो तो थोड़ा सॉफ्ट आप बना सकते हैं। अब methi ke parathe को गर्मा-गर्म खाएं या ठंडा खाएं, दोनों में ही बहुत मज़ेदार लगते हैं, है ना। और सारे पराठे मैं इसी तरह से बना लूँगी और इतना जल्दी बनकर तैयार हो जाता है, फटाफट से सारे पराठे बन जाएंगे, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और बहुत ही हेल्दी और टेस्टी ऑप्शन है ये। और मैं तो कहती हूँ सर्दियाँ मेथी के पराठों के बिना अधूरी है। आप क्या सोचते हो मुझे ज़रूर बताना। तो चलो दो पराठे हमने बना लिए हैं, बाकी बाद में बनाऊंगी।
और कलर भी कितना शानदार है, देखते ही खाने का मन कर रहा है। तो इसे आप सर्व कर सकते हैं दही, अचार, चटनी या गुड़ के साथ। मुझे तो चाय के साथ ये पराठे बहुत अच्छे लगते हैं। आपने कभी ट्राई किया है? एक बार ट्राई करना, बहुत मज़ा आएगा।
हम्म।
methi ke parathe एक कंप्लीट मील है और इसमें सब्जियों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हो।
हम्म।
रेसिपी पसंद आई हो तो एक लाइक तो बनता है, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको झट से मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी पे। Till then thanks for watching, bye bye and take care.